हेलो फ्रेंड्स, अभी हम डिस्कस कर रहे हैं question number six, exercise 4.3, linear equation in two variable, class IX का एक क्वेश्चन है। क्या दे रखा है इसके अंदर, if the work done by a body on application of a constant force is directly proportional to the distance travel by the body, express this is in the form of equation in two variable and draw the graph of the same by taking the constant force 5 unit. Also read from the graph the work done when the distance traveled by the body is 2 units और 0 units. तो इसमें क्या कह रहा है कि जो वर्क डन है, वर्क डन, ये वर्क डन ये क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। क्या ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, distance travel by the body के। ये डिस्टेंस ट्रेवल्स के क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो यहाँ से आपको क्या करनी है, इक्वेशन ड्रॉ करनी है, इक्वेशन बनानी है यहाँ से टू वेरिएबल्स के अंदर, और उस इक्वेशन की हेल्प से हमें क्या करना है, ग्राफ ड्रॉ करना है। ठीक है, और उस ग्राफ को चेक करते हुए आपको बताना है कि जो अगर आपके पास वर्क डन 2 यूनिट है तो डिस्टेंस ट्रेवल क्या आएगा, और 0 यूनिट के ऊपर आपके पास क्या आएगा। ये दोनों ग्राफ के अकॉर्डिंग आपको चेक करके बताने हैं। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, लेट कर लेंगे। जब इसको सोल्व करेंगे तो let the distance travel by the body is equal to x unit और work done by the body क्या कर लेंगे, वाई यूनिट्स। तो इसको नोट कर लेते हैं। तो डिस्टेंस ट्रेवल को हमने एक्स लेट कर लिया, वर्क डन को हमने वाई लेट कर लिया। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो वर्क डन है अपने पास, वर्क डन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, डिस्टेंस ट्रेवल्स के, डिस्टेंस ट्रेवल के। तो वर्क डन आपने क्या लेट कर रखा है, वाई। तो वाई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया किसके, डिस्टेंस ट्रेवल के। डिस्टेंस ट्रेवल का मतलब एक्स के। अब ये जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इसको जब आप इक्वल में करेंगे तो इस पे क्या लग जाएगा, कांस्टेंट फोर्स लग जाएगा। ठीक है, कांस्टेंट फोर्स जो भी है तो वो आपके पास यहाँ से इक्वेशन आ जाएगी, जैसे इक्वल के इंटू एक्स लग जाएगा, y is equal to K constant ले लेंगे के इंटू एक्स। और यहाँ पे हमारे पास दे रखा है Constant force is two unit, जो कांस्टेंट फोर्स दे रखा है वो कितना, सॉरी फाइव यूनिट दे रखा है, तो कांस्टेंट फोर्स कितना दे रखा है, फाइव यूनिट। तो y is equal to कितना हो गया, कांस्टेंट फाइव हो गया इंटू एक्स, तो y is equal to five x. ये हमारे पास क्या हो गई, लीनियर इक्वेशन हो गई टू वेरिएबल में। यहाँ से हम क्या करेंगे, ग्राफ इसका ड्रॉ करेंगे, तो टेबल लेते हैं, ठीक है। तो देखिए y is equal to five x, तो यहाँ पे x की वैल्यू पुट कर लेंगे, put x is equal to कोई भी वैल्यू आप पुट कर सकते हो, वन रख लिया हमने, तो y is equal to five into one, तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फाइव, ठीक है। नेक्स्ट पुट करेंगे, put x is equal to zero रख लेते हैं, ठीक है। जीरो रखेंगे तो यहाँ से हमारे पास क्या जाएगा, y is equal to five into x की जगह जीरो, तो y is equal to zero की किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करने पर क्या जाएगा, जीरो, ठीक है। और लेना चाहो और ले सकते हो। तो यहाँ से हमारे पास क्या जाएगी, टेबल आ जाएगी, x और y। x कितना वन लिया था तो y कितना आ रहा था, फाइव। x की वैल्यू जीरो ली तो y भी कितना आ रहा था, जीरो। तो ये हमारे पास क्या आ गई, टेबल हो गई। अब इन पॉइंट्स को आप क्या करेंगे, ग्राफ पे नोट कर लेंगे। तो देखिए ग्राफ, तो हमने क्या किया, एक एक्स एक्सिस ले लिया ग्राफ के लिए, दूसरा क्या लिया, वाई एक्सिस नोट कर लिया, ठीक है। यहाँ एक्स पॉजिटिव हो गई पॉजिटिव डायरेक्शन में, नेगेटिव के अंदर नेगेटिव नोट कर लिया। ऐसे ही वाई पॉजिटिव के नंबर हो गए नेगेटिव, डिस्टेंस इनके बिटवीन क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। तो हमारे पास टेबल के अकॉर्डिंग अगर x की वैल्यू वन लेते हैं तो y कितना आता है, फाइव। तो x one की तरफ चेक करेंगे, ये y five की तरफ हो गया, ये पॉइंट हो गया। x one लेते हैं, y कितना आता है, फाइव। सेकंड पॉइंट हमारे पास क्या नोट किया था हमने, जीरो। देखिए अगर x की वैल्यू जीरो लेते हैं तो y भी कितना आता है, जीरो आता है। तो जीरो लेंगे तो क्या आ जाएगा, जीरो, ओरिजिन आ गई जीरो एक्स वाई भी जीरो। दोनों पॉइंट्स को क्या करेंगे, ला देंगे, ज्वाइन कर लेंगे। तो ये हमारे पास क्या आ गई, लाइन हो गई।
ये लाइन आई है y is equal to five x से, इस लीनियर इक्वेशन से। तो अब इसके अंदर क्वेश्चन में दे रखा है, क्या और बताना है आपको कि जब आपके पास टू यूनिट लेते हैं, ठीक है, तो आपका आंसर क्या आएगा। देखिए टू की तरफ आप देखेंगे तो ये हो गया टू, तो हमारे पास y कितना आ रहा है टेन, तो ये पॉइंट आ गया हमारे पास टू कॉमा टेन। और नेक्स्ट में सेकंड पार्ट में क्या लेना था, अगर आप जीरो यूनिट लेते हैं, ठीक है, वर्क डन when आपने जीरो लिया, distance travel by the bodies कितनी आएगी, तो इस पे क्या आ जाएगा जीरो पे, तो क्या हो गए दोनों जीरो जीरो हो गए। Yamini and Fatima two student of class ninth of a school, एक स्कूल के अंदर दो स्टूडेंट हैं नाइन्थ क्लास की जिसका नेम है Yamini and Fatima. Together contributed rupees hundred, दोनों मिलकर हज़ार रुपये कंट्रीब्यूट करते हैं प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड के लिए, हेल्प द अर्थक्वेक विक्टम्स। तो यहाँ से आपको क्या करना है, write a linear equation which satisfy this data. इस डाटा को सेटिस्फाई करे एक ऐसी लीनियर इक्वेशन आपको ड्रॉ करनी है। तो क्या करेंगे, दोनों ने जो कंट्रीब्यूट किए हैं दोनों के रुपए को हम लेट कर लेंगे। एक जो यामिनी है इसके जो कंट्रीब्यूटेड मनी है इसको एक्स लेट कर लेंगे और फतिमा के द्वारा जो कंट्रीब्यूट मनी किया गया है इसको वाई लेट कर लेंगे। तो सोल्व करते हैं इसको। Let the money contributed by Yamini, Yamini के द्वारा कंट्रीब्यूटेड किया गया रुपीज एक्स एंड और money contributed by, by Fatima is equal to rupees Y. According to question, question के अकॉर्डिंग देखिए क्वेश्चन में क्या दे रखा है, टुगेदर दोनों ने मिलकर कितने रुपए दिए, हंड्रेड रुपीज़, यानी कि यामिनी ने एक्स रुपए दिए, ठीक है, और फतिमा ने वाई रुपए दिए। ये दोनों का जो सम आ रहा है ये कितना आ रहा है, हंड्रेड आ रहा है। तो X plus Y is equal to hundred, ये तो हमारे पास क्या आ गई, इक्वेशन हो गई। अब इस इक्वेशन से हम क्या करेंगे, टेबल नोट करेंगे। हंड्रेड एक्स या वाई में वैल्यू पुट कर लो, किसी में भी पुट कर लेते हैं। Put X is equal to forty, ठीक है, एक्स की वैल्यू फोर्टी ले ली हमने, क्यों लिए, क्योंकि वन टू लेंगे तो हमारे पास नाइन्टी नाइन, नाइन्टी एट ऐसे नंबर आएंगे तो वो ग्राफ के ऊपर काफ़ी दूरी पे चले जाएंगे, या फिर आप उनको लाइन पॉइंटों के अंदर चेक करेंगे जो आपके पास ग्राफ के अंदर इनके बीच में जो लाइनें लगी होती हैं वहाँ पे। तो इसलिए सीधा डायरेक्ट हम क्या ले रहे हैं, टेन ट्वेंटी थर्टी ऐसी कोई वैल्यू पुट कर लेते हैं। तो एक्स की जगह हमने क्या लिया, फोर्टी, तो forty plus y is equal to hundred, तो y is equal to forty इधर आएगा, किसका हो जाएगा, प्लस का है तो माइनस का हो जाएगा, और y is equal to sixty. Put करते हैं, x is equal to fifty, fifty रख लेते हैं, तो हमारे पास क्या जाएगा, x की जगह fifty plus y is equal to hundred, तो y की वैल्यू क्या हो गई, हंड्रेड माइनस का फिफ्टी, तो y is equal to कितना आ गया, फिफ्टी आ गया। ठीक है, x forty है तो y कितना आ रहा है, सिक्सटी, x fifty है तो y कितना आ रहा है, फिफ्टी आ रहा है। तो यहाँ से हमारे पास टेबल आ गई, x और y, x forty लेते हैं तो y कितना आ रहा है, सिक्सटी, x fifty लेते हैं तो कितना आ रहा है, फिफ्टी। और भी लेना चाहो तो ले सकते हो। x की वैल्यू थर्टी लेंगे तो y कितना आ जाएगा, थर्टी माइनस हो जाएगा, सेवेंटी आ जाएगा। तो इस टाइप से अब इन कोऑर्डिनेट पॉइंट की हेल्प से हम क्या करते हैं, ग्राफ ड्रॉ करते हैं। तो ये ग्राफ ले लिया हमने। तो यहाँ पे हमारे पास क्या करेंगे, अब वन टू का डिस्टेंस तो लेंगे नहीं, कितने का लेंगे, टेन टेन का डिस्टेंस ले लेंगे। तो ये तो हो गया एक्स एक्सिस, ठीक है, और ये हो गया हमारे पास वाई एक्सिस। तो नेगेटिव नंबर है नहीं, इसलिए नेगेटिव नहीं लिए। तो यहाँ पे हमने क्या लिया था, एक्स फोर्टी लिया था, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू फोर्टी लेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, फोर्टी लेने के बाद ये टेबल है, तो एक्स की वैल्यू हमने फोर्टी ली, वाई कितना आता है सिक्सटी, तो एक्स के ऊपर फोर्टी लेंगे तो ये फोर्टी हो गया, वाई कितना आ रहा है सिक्सटी, ये पॉइंट आ गया हमारे पास एक्स फोर्टी, पहले एक्स का कोऑर्डिनेट पॉइंट, बाद में वाई का coordinate point. Next x fifty y fifty, तो एक्स फिफ्टी ये हो गया और वाई फिफ्टी ये हो गया, तो ये वाला पॉइंट आ गया हमारे पास फिफ्टी और फिफ्टी, दोनों पॉइंट्स को क्या कर देंगे, ज्वाइन कर लेंगे, तो ये हमारे पास क्या जाएगी, लाइन आ जाएगी। तो ये क्या आ गया, इसका ग्राफ हो गया। तो इस टाइप से आपको क्या करना था, ग्राफ ड्रॉ करना दे रखा है इन कंट्री लाइक जो कंट्रीज है USA and Canada, temperature in measured in Fahrenheit, whereas in country like India It is measured in Celsius, ठीक है। तो कंट्री में जो टेम्परेचर है वो कहीं सेल्सियस में, कहीं आपके पास टेम्परेचर के अंदर, तो it is measured in Celsius. India के अंदर जो है मेजर हो रहा है किसमें, सेल्सियस में। Here is a linear equation to convert Fahrenheit to Celsius. तो यहाँ पे ये इक्वेशन दे रखी है फ़ारेनहाइट से सेल्सियस के अंदर, ये वाली इक्वेशन हो गई हमारे पास। तो पहले पार्ट में आपको क्या करना है, draw the graph of the linear equation above using Celsius for X axis and Fahrenheit for Y axis. तो ये कह रहा है कि सेल्सियस के लिए तो क्या दे रखा है यहाँ पे एक्स एक्सिस, और फ़ारेनहाइट के लिए क्या दे रखा है वाई एक्सिस। बाई शोइंग जो भी दे रखा है इसके अकॉर्डिंग हमने Celsius temperature on X axis पे नोट कर लेना है और Fahrenheit temperature on Y axis के ऊपर आपका होना चाहिए। क्लियर। तो आपके पास इक्वेशन दे रखी थी F is equal to nine upon five C plus thirty two, ये इक्वेशन गिवन है हमारे पास। तो यहाँ से आपको क्या करना है, ग्राफ के लिए टेबल ड्रॉ करना होगा, ठीक है। तो सी की वैल्यू पुट कर लेंगे, सी की वैल्यू हमने क्या पुट कर ली, फाइव। आप यहाँ पे सी की जगह और भी कोई वैल्यू पुट कर सकते हो, मैंने फाइव इसलिए लिया ताकि फाइव से फाइव ये क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो सिंपल सा नंबर आ जाएगा हमारे पास। फाइव रखा सी की जगह, तो आपने क्या किया यहाँ पे सी की जगह क्या नोट कर लिया, फाइव नोट कर लिया, तो ये कट गया। कटने के बाद हमारे पास F is equal to nine plus thirty two दोनों ऐड हो गया, तो F की वैल्यू कितनी आ गई, फोर्टी वन। जब हमने जब हमने C की वैल्यू फाइव नोट की थी तो F हमारे पास कितना आ रहा था, फोर्टी वन। अब नेक्स्ट नंबर लेना है, आप टेन भी ले सकते हो, कट जाएगा, नंबर आ जाएगा। मैंने यहाँ पे C की वैल्यू जीरो नोट कर ली, C की जगह जीरो नोट किया, जीरो की किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करने पर क्या आ जाएगा, जीरो। जीरो प्लस थर्टी टू किसके इक्वल आ जाएगा ये, F is equal to thirty two के इक्वल आ जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास सेल्सियस तो एक्स एक्सिस के ऊपर है और फ़ारेनहाइट वाई एक्सिस के ऊपर है। तो हमने सेल्सियस फाइव लिया था तो फ़ारेनहाइट किस पे आ रहा था, फोर्टी वन पे, तो एक्स की वैल्यू फाइव हो गई, वाई कितना हो गया, फोर्टी वन। ऐसे ही यहाँ पे हमारे पास सी जीरो लिया था तो एक्स पे जीरो हो जाएगा, तो वाई एफ की वैल्यू थर्टी टू आ रही है, तो ये कितना हो गया हमारे पास थर्टी टू। अब इसका हमने क्या करना है, ग्राफ ड्रॉ करना है। दोनों एक्सिस लेंगे, ठीक है। एक तो क्या आप एक्स एक्सिस लेंगे, सेकंड क्या लेंगे, वाई एक्सिस लेंगे, दोनों के ऊपर पॉइंट नोट कर लेंगे। क्लियर। तो जैसे ही पॉइंट नोट करेंगे तो इधर एक्स पॉजिटिव हो गया, नेगेटिव डायरेक्शन में नेगेटिव नंबर हो गया, ऐसे ही पॉजिटिव और नेगेटिव नंबर नोट कर लिया।
यहाँ पे x की वैल्यू फाइव थी, y कितना आ रहा था फोर्टी वन, तो ये पॉइंट हो गया। फाइव की तरफ देखेंगे, यहाँ से जीरो काउंट किया, one two three four five, five के ऊपर गए, forty one forty forty one ये आ गया। ऐसे ही जीरो पे कितना आ रहा था थर्टी टू, ये पॉइंट हो गया। दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर लेंगे तो ये हमारे पास क्या हो जाएगी, इसकी लाइन आ जाएगी। तो ये क्या हो जाएगा, इसका ग्राफ हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट अब इसका सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में क्या करना है कि सी की वैल्यू सेल्सियस अगर थर्टी डिग्री रखते हैं तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा। सी की जगह पे हमने थर्टी रखा, कट जाएगा, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, मल्टीप्लाई हो गया नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर प्लस थर्टी टू, तो हमारे पास कितना आ जाएगा, एफ एट्टी सिक्स आ जाएगा यहाँ से। नेक्स्ट इसके बाद थर्ड पार्ट, अगर थर्ड पार्ट के अंदर आप क्या करते हैं, एफ की वैल्यू 95 डिग्री ले रहे हैं, ठीक है, तो आपको सी की वैल्यू सेल्सियस बताना है कितने डिग्री का आएगा। तो एफ की जगह 95, पहले तो ये प्लस का है, ट्रांसपोज होगा, ट्रांसपोज होगा तो इधर आएगा किसका हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। तो 95 माइनस थर्टी टू माइनस कर लिया, कितना आ गया 63, किसके इक्वल है nine upon five into C. तो ये मल्टीप्लाई में है सी के, इधर आ जाएगा ये फाइव क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर की साइड आ जाएगा और नाइन नीचे की साइड आ जाएगा। यहाँ से आपने देखा ये कट हो रहा है, ठीक है, तो कट हो जाएगा नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, तो सेवन फाइव जा कितना आ जाएगा thirty five. Fourth part, fourth part के अंदर यहाँ से सी कितना दे रखा है जीरो डिग्री, सेल्सियस अगर जीरो लेते हैं तो फ़ारेनहाइट बताना कितना आएगा, तो जीरो से मल्टीप्लाई करते ही क्या हो जाएगा zero, zero plus thirty two कितना हो गया थर्टी टू। एफ की वैल्यू जीरो ले रहे हैं, अगर एफ की वैल्यू जीरो लेते हैं तो एफ में क्या रख लिया हमने जीरो, तो ये थर्टी टू प्लस का इधर आएगा किसका हो जाएगा माइनस का हो जाएगा। तो ये नाइन अपॉन फाइव इसके साथ मल्टीप्लाई इधर आएगा डिवाइड होगा, डिवाइड होगा तो नाइन अपॉन में आ गया और फाइव इसके साथ मल्टीप्लाई में हो जाएगा, ठीक है। तो सी आ गया माइनस का वन सिक्सटी अपॉन नाइन, ये था इसका फोर्थ पार्ट। नेक्स्ट लेते हैं फिफ्थ पार्ट। फिफ्थ पार्ट के अंदर हमारे पास क्या आ जाएगा कि आपको बताना है सेल्सियस और फ़ारेनहाइट दोनों इक्वल हो सकते हैं या नहीं हो सकते। तो हमने क्या किया, दोनों को इक्वल रख लिया, Celsius is equal to Fahrenheit, दोनों किसके इक्वल हो गए, एक्स के इक्वल हो गए। तो यहाँ पे एफ की वैल्यू भी क्या रख ली एक्स, और सी की वैल्यू भी क्या नोट कर ली एक्स।
क्लियर। तो x is equal to nine upon five into x plus का थर्टी टू। तो अब फाइव की मल्टीप्लाई एक्स के साथ होगी तो कितना आ जाएगा, फाइव एक्स, ये क्या बच जाएगा, नाइन एक्स प्लस का वन सिक्सटी। तो ये नाइन एक्स जो है ये हमारा प्लस का है, इधर ट्रांसपोज करेंगे तो किसका हो जाएगा, माइनस का five x minus nine x is equal to one sixty. Minus करेंगे तो कितना बचेगा, फोर एक्स बच जाएगा यहाँ से हमारे पास, माइनस का four x is equal to one sixty. Four multiply में इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। तो जैसे ही आप डिवाइड तो ये कट हो जाएगा, फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का फोर्टी। तो इसका मतलब सी किसके इक्वल था, एफ के, एफ किसके इक्वल था, माइनस फोर्टी के। तो इन दोनों इक्वल है और सेल्सियस और फ़ारेनहाइट दोनों इक्वल किस पे होंगे, माइनस फोर्टी डिग्री के ऊपर होंगे। तो ये था हमारा क्वेश्चन एट, फोर पॉइंट थ्री का last question. Okay, thank you friends.